हेलो माय डियर फ्रेंड, मैं Deeksha Chaudhary, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल संकल्प। हम पदार्थों के गुण गुण जो थे उनके बारे में अध्ययन कर रहे थे, तो जो हमारे शेष गुण जो बच गए थे अभिलाक्षणिक गुण, उनके बारे में हम जानने वाले हैं। तो हमने कल कहाँ तक जान लिया था? कल की video में हमने जान लिया था कि पदार्थ के कण अत्यधिक सूक्ष्म होते हैं, ये हम पढ़ चुके हैं। पदार्थ के कणों के मध्य रिक्त स्थान होता है, ये भी हम पढ़ चुके हैं। साथ ही साथ हम आज पढ़ने वाले हैं थर्ड पॉइंट। थर्ड पॉइंट जो है वो आपका काफी लेंदी है, उसे समझने के लिए हमें तीन तीन एक्टिविटी लेनी पड़ेंगी, तभी आपको समझ में आएगी। तो इसमें हम क्या समझने वाले हैं कि पदार्थों के कण सदैव गतिमान अवस्था में रहते हैं। पदार्थों के कणों में ये गुण होता है कि वो गतिमान करते हैं। उसके लिए हमने लिया थर्ड पॉइंट और हमने यह हेडिंग डाली, पदार्थ के कण निरंतर गतिशील होते हैं। Particles of matter are continuously moving. Particles of matter यानी जो पार्टिकल्स होते हैं वो कंटिन्यूअसली मूव करते हैं। अब हम इन आंखों से तो देख नहीं सकते कि कैसे मूव करते हैं, तो वो हम एक्टिविटी के थ्रू समझेंगे कि हाँ, अब हम ये सिद्ध कर सकते हैं इन एक्टिविटी के थ्री थ्रू कि जो पदार्थ है, पार्टिकल्स हैं, उनके जो कण है, मैटर है, वो पार्टिकल्स जो है वो रेगुलरली क्या करते हैं, मूव करते हैं। उसके लिए अगर आपके पेपर में क्या आता है, अगर आपके पेपर में क्वेश्चन आता है ये कि पदार्थ के कण सदैव गतिमान अवस्था में रहते हैं, इसे आप सिद्ध करिए। सिद्ध करने के लिए आप इनमें से कोई भी एक एग्जाम्पल एक्टिविटी में से दे सकते हैं, लेस एक्टिविटी थ्री भी दे सकते हैं, एक्टिविटी फोर भी, फाइव थोड़ी अलग है। अगर आपसे बोला जाता है कि वायु में सिद्ध करिए कि वायु में पदार्थ के कण, अब भाई हमारे चारों तरफ क्या है, गैसेस हैं। अब आपसे बोल, और गैसेस भी क्या है, पदार्थ हैं गैसेस में भी। अब अगर आपसे बोले कि गैसेस वायु में आप पदार्थ के कण गतिशील होते हैं, उसको सिद्ध करिए, तो आप एक्टिविटी थर्ड को देंगे। अब अगर आपसे बोलता है कि जल में जो कण होते हैं पदार्थ के वो गतिमान अवस्था में होते हैं, तो आप क्या करेंगे, तो आप एक्टिविटी फोर को देंगे। ओके, अब हम स्टार्ट करते हैं। एक्टिविटी थ्री में जो हमारा उद्देश्य है वो क्या है। एक्टिविटी थ्री का उद्देश्य का मतलब होता है कि हम इस एक्टिविटी के थ्रू क्या जानने वाले हैं। तो भाई हम इस एक्टिविटी के थ्रू जानने वाले हैं कि वायु में मिले हुए किसी पदार्थ के कण सदैव गतिशील अवस्था में रहते हैं। हम इससे क्या सिद्ध करने वाले हैं, हम इसे सिद्ध करने वाले हैं जो हमारी वायु है, वायु में भाई वायु में गैसेस के सिवा कुछ धूल के कण भी तो हैं, वो धूल के कण हमें इन आंखों से दिखते नहीं है। तो जो वायु में जो कण है वो सदैव गतिमान अवस्था में होते हैं, इस एक्टिविटी के थ्रू गतिशील अवस्था में होते हैं, हम ये प्रूफ करने वाले हैं।
आप पेपर में बिल्कुल इसी तरह लिखकर आइएगा। सबसे पहले क्या लिखिएगा, उद्देश्य। उद्देश्य के बाद आप लिखिएगा मटेरियल रिक्वायर्ड, यानी उपकरण, जो आप आवश्यक उपकरण, क्या आवश्यक उपकरण है। तो इस एक्टिविटी में हम क्या लेंगे, या तो आप अगरबत्ती ले लीजिए या ले लीजिए धूपबत्ती, ठीक। तो मान लीजिए हम ले लेते हैं अगरबत्ती, आप दोनों ही लिख सकते हैं, अगरबत्ती या धूपबत्ती। साथ में एक हमें स्टैंड चाहिए होगा और एक हमें क्या चाहिए होगी, माचिस। मात्र इतनी सी चीज, तीन चीजों के थ्रू हम ये प्रूफ कर देंगे कि पदार्थ के कण वायु में गतिमान अवस्था में होते हैं। और शायद आपने दुनिया भर में इतनी सारी धूपबत्तियां वेस्ट कर ली होंगी, लेकिन अभी तक आपने ये नोटिस नहीं किया होगा कि भाई पदार्थ के कण गतिमान अवस्था में होते हैं। तो आज से आप नोटिस कीजिएगा और साथ में दूसरे जो पर्सन है उसको भी बताइएगा कि कैसे पदार्थ के कण वायु में गतिमान अवस्था में होते हैं। चलते हैं हम आगे की ओर। अब देखिए, मटेरियल रिक्वायरमेंट के बाद जो आप अपनी नोट नोटबुक में लिखेंगे वो लिखेंगे प्रोसीड्योर। प्रोसीड्योर प्रोसीड्योर में क्या होगा कि आपने जो जो क्या क्या किया। अब भाई जो आपने उपकरण लिया है उसका आप कुछ करेंगे भी तो सही। अब उसका आप क्या करेंगे, अब हम सबसे पहले आप लिखिएगा प्रोसीडर में, हमने एक कमरे में, बंद कमरे में, दो पॉइंट लिखिएगा, बंद कमरे में हमने एक अगरबत्ती ली, उसे स्टैंड पर लगाया। अगरबत्ती को स्टैंड पर लगाकर हमने उसे रख दिया एक कोने पर। मान लीजिए ये रूम है, ठीक, आ, ये मान लीजिए ये रूम है, इस बोर्ड को आप रूम मान लीजिए, ठीक। अब हमने क्या किया, एक स्टैंड पर, मान लीजिए ये स्टैंड है अगरबत्ती का, इस स्टैंड पर हमने एक अगरबत्ती लगा दी, ठीक, ये हमारी अगरबत्ती हो गई। अब ये रूम का दूसरा दूसरी तरफ है, दूसरा कोना इस तरफ मान लीजिए, ठीक। दूसरे कोने में हमने एक और अगरबत्ती लगाई, ये क्या हो गई, अगरबत्तियां लग गई। अब हमने क्या किया, जो पहली अगरबत्ती है उसको हमने नहीं जलाया, नहीं जलाया, लेकिन जो दूसरी अगरबत्ती है हमने उसको जला दिया। अब भाई जला दिया तो इसमें से धुआं निकलेगा, क्या निकलेगा, धुआं। तो आप क्या देखेंगे कि जो हमने जलाई नहीं है उस अगरबत्ती की स्मेल पूरे कमरे में नहीं फैलेगी। उस अगरबत्ती की स्मेल कैसे आएगी, उस अगरबत्ती की स्मेल जब मैं इसके पास जाऊंगी और इसको सूंघूंगी तब मुझे इसकी स्मेल आएगी। जबकि जो अगरबत्ती हमने जला चुके हैं और जिसका धुआं पूरे कमरे में फैल गया, उस अगरबत्ती की स्मेल क्या है, पूरे कमरे में आएगी। तो अब आप बोलेंगे भाई धुएं से क्या मतलब है, धुएं से ही तो मतलब है।
देखिए, जब हमने अगरबत्ती को नहीं जलाया तो इसकी जो कण है वो क्या है, अगरबत्ती के कण क्या है, वहीं पर रहे, स्थिर रहे, यानी दूर तक नहीं फैले। जैसे ही हमने अगरबत्ती को जलाया तो इसके कण क्या है, पूरे कमरे में फैल गए। अब आप सिद्ध कर सकते हैं, यानी कमरे में पहले से वायु उपस्थित है और हमने इसे जलाया तो इसके जो कण है वायु में मिल गए। वायु में कोई चीज कब मिलेगी भाई, यहाँ से एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाने के लिए भाई उसके लिए मूवमेंट होनी चाहिए, उसमें गतिशील होनी चाहिए। मैं ऐसे चलूंगी तो यानी मेरे अंदर क्या है, गति है। और अगर मैं ऐसे नहीं चल रही, केवल स्ट्रेट मूवमेंट में खड़ी हूँ, तो मेरे अंदर कोई गति नहीं है। ये पूरे, ये धुआं जो है ये पूरे कमरे में कैसे फैला, उड़ के चला गया। हम्म, गति है इसमें, इसीलिए तो चला गया। एक स्थान से दूसरे स्थान जाने पर क्या हो जाती है, गति हो जाती है। और ये इस स्थान से पूरे कमरे में फैल गया धुआं, तो क्या है इसमें, गति है। पूरे कमरे में फैलकर क्या है, पूरे कमरे में मिल गया एक स्थान से, जबकि ये यहाँ से इसका धुआं यहाँ तक भी आ गया, यहाँ तक भी इसकी स्मेल आ गई, जबकि इस अगरबत्ती की स्मेल नहीं आई। तो इस एक्सपेरिमेंट के थ्रू ये प्रूफ हो जाता है, इस एक्टिविटी के थ्रू ये प्रूफ हो जाता है कि जो हमारे, हमारी जो, अ, वायु है, वायु में जो कण है, वायु में मिले हुए किसी पदार्थ के जो भी कण हैं वो क्या है, सदैव गतिमान अवस्था में होते हैं, जो हमें दिखते नहीं हैं। धूल के कण आप धूप में देखिएगा कभी, जैसे उजाला आ जाता है, जैसे रोशनदान वगैरह से, और आप कंबल को झटकाइएगा इस तरह से, तो आप बहुत सारे कण देखेंगे, क्या है, गतिमान कर रहे हैं। जबकि अगर वो धूप को उस रोशनदान से हम मंद, बंद कर दें तो आपको वो नहीं दिखाई देने वाले। आप ये बात नोटिस कर चुके होंगे कई बार। तो I hope आप लोगों को ये क्लियर हुआ हो। ऑब्जर्वेशन में आप लोग बताएंगे कि आपने क्या देखा। आप लोग इसमें लिखेंगे प्रोसीडर में, तो आप ये बताएंगे कि आपने क्या-क्या प्रोसेस करी। पहले बताएंगे कि एक कमरे में हमने एक धूप बत्ती क्या ली, बिना जली हुई रखी, और एक में जलाई, स्टैंड पर लगाई, और इस तरह ये सब आप बना दीजिएगा खुद, ठीक। और ऑब्जर्वेशन में हम लोग क्या लिखेंगे, ऑब्जर्वेशन में जो हमने ऑब्जर्व किया, देखा, ऑब्जर्व में हमने क्या देखा, हम ऑब्जर्वेशन में पहला पॉइंट लिखेंगे कि भाई जो हमने स्टैंड पर एक धूप अगरबत्ती लगाई और जिसे हमने नहीं जलाया, उसकी जो सुगंध है वो पूरे कमरे में नहीं फैली, वो उसकी सुगंध केवल उस तक ही सीमित रही। सेकंड पॉइंट लिखेंगे, जो अगरबत्ती हमने जलाई और उसका धुआं पूरे कमरे में फैल गया, उसके जो कण है पूरे में फैल गए, सुगंध एक स्थान से दूसरे स्थान तक आ रही थी, ये हमने ऑब्जर्वेशन में देख लिया। रिजल्ट क्या आया, रिजल्ट जो हमसे पूछ रहा है उद्देश्य को वही लिखेंगे कि अब इससे सिद्ध होता है, क्योंकि भाई उस अगरबत्ती के जो कण है पूरे कमरे में फैल चुके हैं। अब इससे हमें सिद्ध हो चुका है कि जो वायु में जो भी कण उपस्थित होते हैं वो सदैव गतिमान अवस्था में होते हैं। तो आशा करती हूँ आप लोगों को ये क्लियर हुआ हो। अगर आपको थोड़ा सा भी डाउट हो तो video को पीछे कर करके आप देख सकते हैं और समझ सकते हैं बेहतर तरीके से। अब हम आगे की ओर मूव करते हैं, एक्टिविटी फोर पर देखते हैं कि एक्टिविटी फोर क्या कहती है। <clears throat> एक्टिविटी फोर का जो उद्देश्य है वो है कि जल में मिलाने पर पदार्थों के कण गतिशील अवस्था में रहते हैं। यहाँ तो हमने वायु में देखा, किसमें देखा? वायु में देखा। यहाँ हमने वायु में देखा। अब यहाँ हम देखने वाले हैं जल में कि जल में मिलाने पर कैसे वायु, जो जल में मिलाने पर जो कण है वो कैसे गतिमान अवस्था में होते हैं। तो इसके लिए तो इसके लिए हमने जो मटेरियल रिक्वायर्ड है, आवश्यक उपकरण है, वो है हमारे दो बीकर। इसमें हम दो बीकर लेंगे, साथ में या तो आप नीली इंक ले सकते हैं, नीली स्याही या लाल स्याही, ठीक, और साथ में हम शहद लेंगे और जल लेंगे। क्या लिखेंगे मटेरियल रिक्वायर्ड में? सबसे पहले आपको किसी भी एक्टिविटी के लिए क्या लिखना पड़ता है? उद्देश्य। आपका क्या उद्देश्य है, ऑब्जेक्टिव आपका क्या है, उद्देश्य लिखेंगे, ठीक। हमें इससे क्या प्रूफ करना है कि जल में जो मिलने वाले पदार्थों के कण है वो गतिमान अवस्था में होते हैं। उसके बाद हम लिखेंगे मटेरियल रिक्वायर्ड कि हमें किस किस मटेरियल की रिक्वायरमेंट है। तो हमें दो बीकर की रिक्वायरमेंट है, साथ में नीली या काली, नीली या लाल स्याही ले लीजिए और शहद और जल। अब हम इस एक्टिविटी में क्या करने वाले हैं, हम मान लीजिए यहाँ पर मैं डायग्राम बना देती हूँ, इसको हम मिटा देते हैं, ठीक है, और यहाँ पर हम डायग्राम के थ्रू समझ लेते हैं। तो मैं अभी इसे मिटाती। तो अब हम बनाने वाले हैं दो बीकर, क्योंकि हमने क्या लिए हैं, दो बीकर लिए हैं। तो यहाँ पर हम बन चुके हैं दो बीकर, दोनों को सेम लेंथ बनाना है तो इसको भी थोड़ा क्या करना पड़ेगा, नीचा। तो ये दो बीकर बन गए। अब दो बीकर में हमें क्या लेना है, नीली या लाल स्याही, जल। तो सबसे पहले आप लोग प्रोसीडर में क्या लिखेंगे, प्रोसीडर यानी जो आप प्रोसेस फॉलो कर रहे हैं उसको हम क्या लिखेंगे कि हमने दो बीकर लिए, दो बीकर में फर्स्ट पॉइंट डालेंगे, बीकरों को हमने किससे भर लिया, जल से भर लिया। दोनों बीकरों को किससे भर लिया, जल से। सेकंड पॉइंट में डालेंगे, फर्स्ट पॉइंट हो गया, बीकरों को किससे भर लिया, जल से। सेकंड पॉइंट में डालेंगे, अब हम एक बीकर में क्या डालते हैं, एक बीकर में हम लाल स्याही, मैं मेरे पास यहाँ पर लाल मार्कर है तो मैं यहाँ लाल स्याही डाल देती हूँ। लाल स्याही डाली हमने यहाँ पर इस तरह से, लाल स्याही की एक बूंद डाली, ये स्पून मान लीजिए या फिर कोई ड्रॉप मान लीजिए, ठीक है। लाल स्याही की क्या डाली, एक बूंद हमने फर्स्ट बीकर में डाली। हमारा फर्स्ट है और ये हमारा सेकंड है।
सेकंड बीकर में हमने क्या किया, सेकंड बीकर में हमारे पास शहद, क्या है, शहद। अब इसी में लिखेगा, सेकंड पॉइंट चल रहा है उसी में लिखेगा कि हमने पहले बीकर में लाल स्याही की एक बूंद डाली जल में, द्वितीय बीकर में, दूसरे बीकर में हमने शहद की एक बूंद डाली। यहाँ पर भी हम क्या करेंगे, शहद की एक बूंद डालेंगे, ठीक। अब क्या होगा, थर्ड पॉइंट में आप क्या लिखेंगे, बस हाँ प्रोसीजर हमने यहाँ तक कर लिया, प्रोसेस हमारी पूरी हो चुकी है, हमने क्या क्या किया। उसके बाद ऑब्जर्वेशन, हमने क्या देखा, ऑब्जर्वेशन में देखेंगे। ऑब्जर्वेशन में हमने देखा कि जो फर्स्ट बीकर है, जो हमने लाल स्याही डाली पानी में, वो बहुत ही तीव्रता से घुल गई पानी में, ठीक। जबकि जो द्वितीय बीकर है उसमें हमने शहद डाला, वो इतनी तीव्रता से नहीं घुल पाया। आप देखते होंगे शहद, अगर आप शहद को पानी में डालेंगे तो वो उतनी तीव्रता से नहीं घुल पाएगा, जबकि जो स्याही है वो क्या है, वो तीव्रता से घुल जाएगी। ये हमारा किसमें हो चुका है, ये हमारा ऑब्जर्वेशन में हो चुका है। अब इसका रिजल्ट क्या मिलेगा, रिजल्ट में आप लिखेंगे, भाई रिजल्ट में हमने देखा कि जो आ, यहाँ पर हम ये तो बात नहीं कर रहे हैं कि भाई वो लेट क्यों घुला, जो शहद है वो धी, धीमे से क्यों घुला और जो स्याही है वो जल्दी क्यों घुली, हम यहाँ इसकी बात नहीं कर रहे हैं। हम यहाँ केवल ये प्रूफ कर रहे हैं कि इनके बीच में क्या है, पदार्थों के कणों के बीच में गतिशीलता। तो हम रिजल्ट में केवल इतना ही लिखेंगे, अतः इससे सिद्ध होता है कि जब हमने लाल स्याही और किसको, शहद को पानी में डाला तो वो पानी में घुल गए, घुल गए। कोई चीज कब घुलेगी, जैसे ही हमने स्याही को पानी में डाला, स्याही को क्या डाला, पानी में। अब स्याही को पानी में डाला तो भाई अगर ये गति नहीं करता, अब आप देख लीजिए कभी पानी में आप सिक्के को गिर देना, एक रुपए का सिक्का हो उसे गिर देना, वो जाके सीधे नीचे बैठ जाएगा, बैठेगा नहीं बैठेगा नीचे, यानी उसने क्या नहीं करी, गति नहीं करी सिक्के ने, है ना, सिक्के ने क्या नहीं करी, गति नहीं करी, इसीलिए वो उसमें नहीं घुला। जबकि जब हमने स्याही को पानी में डाला तो वो घुल गया और वो जो पूरा पानी था किसका हो गया, लाल रंग का हो गया। और जो हमने शहद था वो डाला, भले ही वो देर से घुले, चम्मच घुमाने पर घुले, लेकिन वो घुल जाएगा, है ना, उसका कैसा हो जाएगा, वो मीठा हो जाएगा पानी हल्का। तो इससे सिद्ध हुआ, ये इसमें अगर मिल गए तो क्या सिद्ध होता है कि जब जल और स्याही और जल और शहद आपस में मिल जाते हैं तो इससे सिद्ध होता है कि पदार्थ के कण गति करते हैं। पदार्थ के कण क्या है, जल में पदार्थ के कण जो है वो गति करते हैं। कोई गत, आ, कोई इस पदार्थ का जो कण है वो गति करता है, इस तभी तो प्रूफ होगा जब वो एक दूसरे में मिल जाएंगे, तो इससे प्रूफ हो गया है, ठीक है। I hope आप लोगों को ये वाला जो एक्टिविटी फोर है ये आपको क्लियर हुई हो। कितनी देर की हो गई है?
अब हम समझने वाले हैं एक्टिविटी फाइव। इसका उद्देश्य जो है वो ये है कि पदार्थों के कणों की गतिशीलता ताप पर निर्भर करती है। यहाँ तक हमने केवल वायु में पदार्थ के कण देखे गति कर रहे हैं, फिर हमने जल में देखे जल के पदार्थ के कण गति कर रहे हैं। अब यहाँ पर हम ये देखेंगे ये जो गति कर रहे हैं, ये जो गति है ये किस पर निर्भर कर रही है, ये गति किस पर निर्भर कर रही है, ये गति ताप पर निर्भर कर रही है। किस पर कर रही है? ये गति ताप पर निर्भर कर रही है। ये हम एग्जाम्पल के थ्रू समझेंगे। इसमें हम क्या करेंगे, इसमें हमें मटेरियल की रिक्वायरमेंट है। सबसे पहले दो बीकर लेंगे, दो बीकर हम अपने यहीं मान लेते हैं, ये हमारे दो बीकर हैं। उसमें हम के एम एन ओ फोर या कॉपर सल्फेट, हम के एम एन ओ फोर ले लेते हैं, ठीक है, के एम एन ओ फोर लेंगे और साथ में एक में ठंडा जल, एक में गर्म जल। अब हम इसे मिटा देते हैं, इसे मिटाइए आप, आ, इसे भी, इसे भी। अब हम क्या करते हैं, इसमें तो हम ले लेते हैं ठंडा जल, एक में क्या ले लेते हैं हम, ठंडा जल, इसमें है हमारा ठंडा जल, और रेड पेन से मैं बना देती हूँ, इसमें हमारा गर्म जल, इसमें हमारा वार्म वाटर है, इसमें हमारा कैसा है, कोल्ड वाटर है। ठंडा जल मतलब साधारण जैसा रहता है ठंडा, ठीक। अब हमने क्या लिया, K M N O four, K M N O four के क्या लेंगे, के एम एन ओ फोर के क्रिस्टल लेंगे, ठीक, के एम एन ओ फोर के क्रिस्टल लिए। अब हम क्या करेंगे भाई, प्रोसीडर में तो आप, प्रोसीडर में आप क्या लिखेंगे, प्रोसीडर में ये लिखेंगे, फर्स्ट पॉइंट डाल देना, हमने दो बीकर लिए, ठीक है, दो बीकर में हमने जल भरा, ये पहला पॉइंट हो गया। दूसरे में अब हमने क्या किया, के एम एन ओ फोर के जो क्रिस्टल हैं वो किस में घेरे, एक के एम एन ओ फोर का क्रिस्टल हमने किसमें गिरा, कोल्ड वाटर में गिरा। मान लीजिए यहाँ से हमने गिरा के एम एन ओ फोर का क्रिस्टल, ये स्पून है, यहाँ से गिरा और यहाँ पर ये आकर गया। एक हमने इस स्पून के थ्रू किसमें गिरा, के एम एन ओ फोर का क्रिस्टल वार्म वाटर में डाला, ठीक। अब क्या होगा, अब आप ही सोचिए कि क्रिस में ठंडे पानी में क्रिस्टल जल्दी जल्दी घुलेंगे या वार्म वाटर में, जल्दी सोचिए। ऑब्वियसली बात है वार्म वाटर यानी गर्म वाटर में ही, ये क्या है, गर्म वाटर, गर्म पानी में जो के एम एन ओ फोर के क्रिस्टल है, किसकी क्रिस्टल है, के M N O, K M N O four के जो क्रिस्टल हैं वो किसमें जल्दी घुलेंगे, गर्म पानी में घुलेंगे और कोल्ड वाटर में देरी से घुलेंगे। अब इससे ये हमारी क्या हो गई, ये हमारी हो गई ऑब्जर्वेशन। हमने ये ऑब्जर्व किया कि किसमें लेट से घुले और किसमें जल्दी। कोल्ड वाटर में कैसे घुलेंगे, देर से, और वार्म वाटर जो हमारा गर्म पानी है इसमें क्या है, जल्दी से।
ये हमने ऑब्जर्व किया और रिजल्ट क्या आया? रिजल्ट ये आता है कि हम देखते हैं कि के M N O four result में क्या आया कि हमें ये प्राप्त हो गया। हम ये बताएंगे कि ऐसा क्यों हुआ। भाई कोल्ड वाटर में जो के एम एन ओ फोर के क्रिस्टल हैं, अतः इससे सिद्ध हो गया। क्या सिद्ध हो गया कि जो गति, जो कण हैं उनके, जो पदार्थ के जो कण हैं उनकी गति किस पर निर्भर करती है? ताप पर निर्भर करती है। इसका ताप क्या था? ज्यादा था, क्योंकि ये गर्म था। ताप कैसा था इसका? टेम्परेचर इसका था ज्यादा, और इसका टेम्परेचर कैसा था? कम। इसका टेम्परेचर कम था तो क्या हुआ? पदार्थ के कण धीरे से घुले। इसका ज्यादा था तो इसका क्या है? तेजी से पदार्थ के कण घुल गए। तो अतः इससे सिद्ध होता है कि पदार्थ के कण किस पर निर्भर करते हैं? पदार्थ के कण की जो गतिशीलता है वो ताप पर निर्भर करती है। जैसे ही इसमें हम वाटर को बॉईल करते हैं, इसके पदार्थ जो इस वाटर के भी कण होंगे वो क्या करेंगे? तेजी से मूवमेंट करेंगे, इस तरह, इस तरह, इस तरह। जैसे ही ये जाएंगे तो ये भी तेजी से मूवमेंट करेगा। कौन? के एम एन ओ फोर भी तेजी से मूवमेंट करेगा, ये भी मूवमेंट तेजी से करेगा, तो ये क्या है? जल्दी वाटर क्या है? घुल जाएगा के एम एन ओ फोर। जबकि अब इसके जो कण है वो सुस्ती से मूवमेंट करेंगे, एक ऐसे करेगा, एक ऐसे करेगा, तो जो के एम एन ओ फोर डलेगा इसमें वो भी फिर ऐसे करेगा, धीरे धीरे करेगा, तो धीरे धीरे क्या के एम एन ओ फोर घुलेगा। तो यही इससे सिद्ध हो गया कि पदार्थ के कणों की जो गतिशीलता है वो तापमान पर निर्भर करती है। आई होप आप लोगों को जो ये तीनों एक्टिविटी है वो क्लियर हुई हो। अगर आपको मेरी video अच्छी लगी हो तो प्लीज video को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में शेयर करें ताकि मुझे भी मोटिवेशन मिले। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब किया करिए, क्योंकि ताकि मुझे मोटिवेशन मिले कि हाँ मैं सही कंटेंट बना रही हूँ और आप लोगों के ये उपयोग में आ रहा है। तो आई होप आप लोग इसे शेयर भी करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट video में। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।